Hello everyone, welcome to my YouTube channel. Himachal Pradesh में हिमाचल सरकार ने हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग बनाने के लिए एक कमेटी बनाई थी, जिसका नाम था deepak sanan committee. और इसको एक फिक्स्ड टेन्योर के लिए मतलब एक काम दिया गया था कि आपको हिमाचल में रिकमेंडेशन हमें देनी है कि किस तरह से नया चयन आयोग बनाया जाए। तो दूसरी बार इस कमेटी को एक्सटेंशन मिलने वाली है और मतलब उस पीरियड में जो काम था वो पूरा नहीं हो पाया। तो अभी इनका सात अक्टूबर को जो सेकंड मतलब फर्स्ट एक्सटेंशन हम जिसको बोल सकते हैं वो कंप्लीट होने के बाद थर्ड एक्सटेंशन इनको मिलने वाली है सात दिसंबर तक के लिए। और अभी मैंने आपके साथ न्यूज़ शेयर करी थी जहाँ पे मैंने बोला था कि बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि अक्टूबर के लास्ट वीक में या नवंबर के फर्स्ट वीक में हमें deepak sanan committee की रिपोर्ट देखने को मिल जाए, जो कि फाइनल रिपोर्ट होने वाली है कि किस तरह से हिमाचल में क्लास थ्री की भर्तियां हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग के माध्यम से करवाई जाएं। लेकिन जब सात दिसंबर तक की एक्सटेंशन मानी मांगी गई है, उस हिसाब से लगता है कि आ, मतलब चीज़ें और लेट होने वाली है। वैसे तो ऐसी न्यूज़ कोई है नहीं, लेकिन सात नवंबर तक भी मांगी जा सकती थी, लेकिन सात दिसंबर तक ही क्यों मांगी गई? दो महीने का एक्सटेंशन आगे मान, आ, मांगा गया है और बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि सरकार की तरफ से एक्सटेंशन मिल जाएगी। दूसरी बार ये एक्सटेंशन मिलती है और समझ नहीं आ रहा है कि इस टाइम पे इतना समय क्यों लग रहा है कमेटी को। ये क्या इसका रीज़न जो कंसल्टेंट सरकार ने लेट प्रोवाइड करवाया वो वजह है या कोई और वजह है? क्योंकि टाइम तो वैसे लगेगा, जो अलग अलग डिपार्टमेंट कॉरपोरेशन बोर्ड हो गया, उसमें जो अलग अलग पोस्ट के लिए आर एन पी रूल्स हैं उनकी स्क्रीनिंग होगी, तो उसमें प्रोसेस तो टाइम कंज्यूमिंग है। लेकिन ये चीज़ें पहले क्यों नहीं हुई? और क्योंकि इतना समय हो गया, दस महीने हो गए, ग्यारह महीने, बारह महीने, मतलब आप समझ के चलो कि पूरे कंप्लीट हो जाएंगे क्लास थ्री की भर्तियों को रुके हुए, और दस महीने के आसपास आप मान के चलो कि उस टाइम तक अगर एक्सटेंशन के टाइम तक हम लेके चलें तो उस टाइम तक हो जाएंगे कमेटी बने हुए। तो चीज़ें बहुत ज़्यादा डिले हो जाती हैं फिर उस हिसाब से, फिर इलेक्शंस भी होने हैं लोकसभा के, उस हिसाब से फिर पूरा प्रोसेस आगे को डिले होती जाएगी। फिर दे, देखने वाली बात होगी कि क्या सेट इंट्रोड्यूस होता है तो और डिले होगा। फिर तो दो हज़ार पच्चीस में बात चली जाएगी क्लास थ्री की भर्तियां, जहां पे एट the end joining मिलती है और जो इंसान सेलेक्ट हुआ होता है वो जॉब पे जाता है। तो ये वो चीज़ें हैं। बाकी देखते हैं कि धीरे धीरे Himachal Pradesh public service commission Shimla ने भी कुछ पोस्ट कोड की भर्तियां शुरू कर दी, और ये क्यों हुई इसका रीज़न यही है क्योंकि ये रिपोर्ट लेट होने वाली है और टाइम लगने वाला है हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग को बनने में, प्रोसेस स्टार्ट होने में। तो उसके लिए क्या किया कि साइड वाइज जो जिसमें अच्छी खासी पोस्टें थी या जिसकी सरकार को ज़्यादा रिक्वायरमेंट थी या जिनकी ज़्यादा हाइप बनी हुई थी, वो पोस्ट कोड जो है वो आपको देखने को मिल जाएंगे Himachal Pradesh public service commission Shimla के माध्यम से। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। तो आप वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर सकते हो, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो फर्दर न्यू अपडेट्स के लिए।